यारो स्क्रीन पर लिखी हुई जो इमेज आप देख रहे हैं ये कोई आम चीज नहीं है बलकि ये तो हमारी दुनिया का सबसे पहला कुरान है वही कुरान जो हजरत उस्मान गनी के ओरडर पर आज से तकरीबन सारे 13 या 1400 साल पहले लिखा गया था आपको बताते चलें के ये हद से जादा पुराना कुरान साल 2015 में इंगलेंड के शाहर बर्मिंगम की युनिवरसिटी में दरियाफ्थ हुआ था लेकिन यारो अब सवाल यही है के इसका क्या एविडेंस है के ये हमारी दुनिया का सबसे पुराना रिटेन कुरान है तो चलिए उसी को समझने की कोशिश करते हैं दरसल 2015 में अलबा फैडली नाम की एक स्टूडेंट बर्मिंगम की लाइबरेरी में अपनी स्टडी के लिए बहुत सारा माटेरियल इकठा कर रही थी उसी वक्त अचानक से उनके हाथ में ये हद से जादा पुराने कुरान का नुस्खा आया मगर अरबी में लिखा होने की वज़ा से उनने कुछ समझ में नहीं आया लेकिन हाँ वो इतना जरूर जान चुकी थी कि ये कोई आम चीज नहीं है इसलिए उन्होंने अपने सीनियर को दिखाया जब सीनियर को भी इस पर कुछ शक हुआ तो उन्होंने इसको रिसर्च के लिए एक्सपर्ट के पास भेजा और रिसर्च में जो बात सामने निकलके ही उसने पूरी दुनिया के होश उड़ा दिये क्योंकि रिसर्च में ये किलियर हो चुका था कि ये कोई आम किताब नहीं बलकि दुनिया का सबसे पुराना रिटेन कुरान है जिसे भेलिया या बकरी जैसे जानवर की खाल पर लिखा गया था